कोटक महिंद्रा बैंक लूट के मामले में दिहात पुलिस ने लूट गिरों के दो सदस्यों को काबू करने में सफलता हासिल की है इस समंद में जानकरी देती हुए SSP स्वर्ण दीप सिंग ने बताया कि क्राइम रांच के प्रभारी पुष्प बाली नाकबंदी के दोरान विधीपूर फाटक के पास मौजूद थे इस दोरान अमरिसर की तरफ से उन्हें एक कार बिना नंबर के आती हुई दिखाई दी जिसे रोक कर जब गाड़ी की तलाशी ली गई तो उसमें से 3,90,000 रुपए की राशी बरामत हुई इन पैसों पर कोटक महिंद्रा बैंक की मोहर लगी हुई थी जब अरोपियों से पूछता चकी गई तो उन्होंने बताया कि कुछ दिन पहले उन्होंने गाव हजारा के कोटक महिंद्रा बैंक में गन पॉइंट पर 9,00,000 रुपई की लूट की थी पुलिस ने अरोपियों के पास से एक पिस्तॉल 32 बोर, तीन जिन्दा रोंद, एक लैपटॉप, एक कार, एक सोने की अंगुठी और एक जोड़ी सोने के टॉपस भी बरामत किये हैं पकड़े गए अरोपियों की पहचान दविंदर सिंग और रमन दीप सिंग और रुफर रमन दोनों निवासी तरन तरन के रूप में हुई है, उन्होंने बताया कि जल्द ही अरोपियों को अदालत में पेश कर रिमांड पर लिया जाएगा, ताकि इनसे आगे की पूचता की जा सके, जिससे और भी कई खुलास से होने की संभावना है, जालंदर से पंकच शर्मा की रिपोर्ट के पुलिस पार्टियां पहुंच के स्पीडी साथी सुपरविजन चे अपने इंस्पेक्टर पुश अप बाली इन चार्ज क्राइम ब्रांच है गया, उन्होंनों एतलाया गया क्योंकि इसी उन्हों किसी हो ड्यूटी जी बिजी सी इस करके इन्हों इस कर्म ने और इन अकुलों जीड़ा लूटता जीड़ा सिगा पैसा वी ब्रामत हो गया है गा, तिन लखनबे यार पे इन अकुलों कैश मिले आएगा, एक एरन लैट टॉप ले आसेगा, वो मिले आएगा, कुछ इनने गोल्ड परचेस किता से, पुतली घर, अमरसरतों, वी रिकव किता है,